Ayushman card को लेकर के अगर अभी भी आप लोग परेशान हैं, Ayushman card कैसे बनाना है आपको नहीं पता, तो हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक कंप्लीट देख लीजिए। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप लोग अपने आधार कार्ड से ही अपना Ayushman card बना सकते हैं। आपको किसी भी डॉक्यूमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए। आधार कार्ड है तो कैसे बनेगा चलिए आपको बताते हैं। उससे पहले दोस्तों, अभी तक से आपने हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो मेरे भाई लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपको अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेना है और इसमें सर्च करना है Ayushman. Ayushman की एप्लीकेशन को आपको सिंपल इंस्टॉल करके ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद नीचे आना है, लॉगिन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए आपको बेनिफिशरी पे टिक करके मोबाइल नंबर अपना एंटर करके वेरीफाई पे कर देना है क्लिक। जैसे ही वेरीफाई पे क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पे एक छः अंकों का ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को इसके अंदर आपको फिलअप कर देना है। चलिए ओटीपी हम यहाँ पे फिलअप कर लेते हैं। उसके बाद से सिंपल यहाँ पे कैप्चा कोड नीचे नज़र आ रहा है। इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम आपको देख करके बढ़िया से एंटर करके आपको लॉगिन पे कर देना है क्लिक। अभी देखिए यहाँ पे प्रोसेसिंग your request लिख करके आ गया, तो अब आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए सर्च फॉर बेनिफिशरी का ऑप्शन हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आपको सबसे पहले अपने स्टेट को, उसके बाद से यहाँ पे स्कीम को सेलेक्ट कर लेना है। फिर सर्च बाई में आपको अपना आधार नंबर, अपना डिस्ट्रिक्ट, ये सब कुछ आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले अपने स्टेट को हम सेलेक्ट कर लेते हैं। आप जिस भी राज्य से हैं भारत के, उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। स्कीम में करना है क्लिक और यहाँ पे Pmjay दूसरे नंबर वाले को सेलेक्ट कर लेना है। अभी ओपन नहीं हो रहा है, चलिए फिर से क्लिक करते हैं। नेट थोड़ा सा स्लो है इसलिए बढ़िया से ओपन नहीं हो पा रहा है, तो हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए Pmjay को हमने सेलेक्ट कर लिया। अब सर्च बाई में क्लिक करके हमें आधार नंबर को सेलेक्ट कर लेना है, ठीक। अब डिस्ट्रिक्ट में आप लोग जिस भी डिस्ट्रिक्ट से हैं अपने डिस्ट्रिक्ट को सर्च करके सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर उसके बाद से इसके अंदर आपको अपना पूरा आधार कार्ड का नंबर फिलअप कर देना है, ठीक है। तो चलिए हमने यहाँ पे अपना आधार नंबर भी फिलअप कर दिया। अब फिलअप करने के बाद जैसे ही यहाँ पे हम सर्च पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे नीचे हमें लिस्ट नज़र आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब नीचे आते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपके फैमिली मेम्बर में जितने भी मेंबर्स होंगे यहाँ पे सभी के नाम नज़र आ जाएंगे, ठीक है। तो जिनका भी बनाना है आइडेंटिफाइड पे करना है क्लिक, आधार ओटीपी को सिलेक्ट करके आपको वेरीफाई करके यहाँ पे नीचे आके अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद फिर से आपको वेरीफाई करना है।
जैसे ही वेरीफाई करेंगे आपको छः अंकों का एक ओटीपी फिर से आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे सेंड किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ओटीपी हमें रिसीव हो गई है, चलिए ओटीपी फिलअप कर लेते हैं। उसके बाद से हमने ओटीपी फिलअप करके ओके कर दिया। यहाँ पे देखिए ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल हो गया, फिर से प्रोसीड करके लेकर के आ गया। यहाँ पे आपको आना है थोड़ा सा नीचे, फिर से आधार ओटीपी वाले को सेलेक्ट करके वेरीफाई पे करना है क्लिक। फिर कंसेंट को सबसे नीचे आकर के आपको यस करके अलाउ कर देना है। यहाँ पे देखिए अभी हमारा रिक्वेस्ट प्रोसेस हो रहा है और फिर से एक छः अंकों का ओटीपी हमारे मोबाइल नंबर पे सेंड किया गया है, ठीक है। तो चलिए ओटीपी को हम फिलअप कर देते हैं फिर से इसके अंदर। कभी-कभी ओटीपी मिलने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, तो आप लोग थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा, ठीक है। अभी ओटीपी का वेट कर रहे हैं दोस्तों। चलिए ओटीपी अब आ गया है, अब ओटीपी को हम फिलअप कर लेते हैं। ओटीपी फिलअप करके जैसे ही ओके करेंगे फिर उसके बाद से नेक्स्ट स्टेप खुल करके आ जाएगा। यहाँ पे बेनिफिशरी फोटोग्राफ लेने को बोल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे कैमरे वाले आइकन पे क्लिक करके आप लोग एक फ़ोटो क्लिक कर लीजिएगा, ठीक है। बढ़िया से एक फ़ोटो अपना क्लिक कर लीजिएगा सेल्फी कैमरा से, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम एक फ़ोटो क्लिक कर लेते हैं। फ़ोटो क्लिक करने के बाद ओके कर देना है आपको। ओके जैसे ही करेंगे उसके बाद से यहाँ पे फ़ोटो शो हो जाएगा। आपको क्या करना है, अब नीचे आना है, ठीक है। यहाँ पे आपके केवाईसी का पूरा डिटेल्स नज़र आ जाएगा, ठीक है, जो भी आपके आधार कार्ड पे हो। अब आपको अपना मोबाइल नंबर डाल के वेरीफाई पे कर देना है क्लिक। जैसे ही वेरीफाई पे क्लिक करेंगे फिर से एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, ठीक है। चलिए वेरीफाई पे करते हैं क्लिक। यहाँ पे देखिए प्रोसेसिंग योर रिक्वेस्ट फिर से आ गया। अब ओटीपी फिर से हमें सेंड कर दिया गया है। ओटीपी को इसके अंदर फिलअप करके फिर से हमको ओके कर देना है, ठीक है। तो चलिए ओटीपी को हम फिलअप कर रहे हैं। जैसे ही ओके करेंगे आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई हो जाएगा। अब आपको रिलेशन में करना है क्लिक। रिलेशन आप लोग राशन कार्ड के हिसाब से ही सेलेक्ट करिएगा, ठीक है। अब उसके बाद से ईयर ऑफ बर्थ में आपको क्या करना है, अपना केवल आधार कार्ड में जो भी ईयर है, ठीक है, जो भी आधार कार्ड में ईयर है, केवल आपको उस ईयर को इसके अंदर सर्च करके सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे जो भी ईयर है आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक। अब यहाँ पे सबसे नीचे आपको अपना पिन कोड डाल देना है। जो भी आपके आधार कार्ड में पीछे पिन कोड होगा उसी पिन कोड को इसके अंदर एंटर करिएगा, ठीक है। जैसे ही पिन कोड एंटर करेंगे यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट ऑटोमेटिक आ जाएगा। बस आपको रूरल और अर्बन इसमें से आपको एक ही सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। गांव से हैं तो रूरल, शहर से हैं तो अर्बन, ठीक है। तो चलिए हमने रूरल को सेलेक्ट कर लिया है। अब सिंपल आपको अपने ब्लॉक को सेलेक्ट कर लेना है, आपका जो भी ब्लॉक पड़ेगा, ठीक। ब्लॉक सेलेक्ट करने के बाद आपको अपने विलेज को सेलेक्ट कर लेना है। जिस भी विलेज से हैं आप लोग सिंपल सर्च कर लीजिएगा, लिख करके और सेलेक्ट करके सिंपल सबमिट कर दीजिएगा। जैसे ही सबमिट करेंगे, सबमिट करते ही हमारा Ayushman card बन जाएगा। देखिए यहाँ पे प्रोसेसिंग हो रहा है। देखिए दोस्तों सक्सेसफुली बन गया। यहाँ पे डाउनलोड कार्ड पे क्लिक करेंगे तो तुरंत डाउनलोड नहीं होगा, एक एरर आ जाएगा। चलिए यहाँ पे आपको क्लिक करके दिखा देते हैं। देखिए यहाँ पे हमने क्लिक कर दिया डाउनलोड कार्ड पे, यहाँ पे देखिए एरर आ गया। डाउनलोड कैसे करना है हमने पहले से ही वीडियो बनाया हुआ है, आप लोग उस वीडियो।